हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आपका स्वागत करते हैं SCORE MORE यूट्यूब चैनल पे। हम लोग सामान्य विज्ञान की सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज लेके आए हैं सात से बारह तक के मॉडल सेट को। पिछले वीडियो में हमने एक से छः तक का मॉडल सेट करवा दिया था। यदि आपने वीडियो नहीं देखा है तो अभी पहले जाके एक से छः तक वाला वीडियो देख लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और आज हम लोग शुरू करने वाले हैं सामान्य विज्ञान, जो स्पीडी के बुक से करवा रहा हूँ मैं, उसमें सात से बारह तक का मॉडल सेट। ये जो सामान्य विज्ञान होगा ये आपके ग्रुप डी एग्जाम में, चाहे सी बी टी टू एग्जाम हो, एन टी पी सी या फिर एस एस सी जी डी, इन सब के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। जितना भी क्वेश्चन यदि विज्ञान से आता है इसी बुक से आता है, इसलिए इसमें आप लोग सारा मॉडल सेट कंप्लीट कर लीजिए। चलिए हम लोग आज मॉडल सेट सेवन को देखते हैं। मॉडल सेट सेवन में पहला क्वेश्चन आपका है, विद्युत धारा मापा जाता है किस चीज़ से? अमीटर से। विद्युत धारा किससे मापते हैं? अमीटर के थ्रू मापते हैं। अदिश राशियाँ हैं कौन कौन सी, तो इसको याद कर लीजिएगा एक बार में। कार्य, ऊर्जा, ताप, समय, चाल, ये सब क्या है? अदिश राशि। अच्छा, अदिश राशि किसको कहते हैं? वैसी राशियां जिनमें केवल परिमाण हो, दिशा न हो, उनको कहते हैं अदिश, और जिसमें परिमाण और दिशा दोनों हो उनको सदिश राशियां कहते हैं। तो सदिश राशि कौन कौन हो जाएगी? त्वरण, बल, विस्थापन, संवेग, ये सब क्या हो जाएंगी? सदिश राशियां हो जाएंगी। सबसे अधिक तथा सबसे कम तरंग दैर्ध्य होता है किसमें? ये मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि लाल रंग जो होता है इसका तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है सात हज़ार एंगस्ट्रम, और बैंगनी रंग जो होता है इसका सबसे कम तरंग दैर्ध्य होता है चार हज़ार एंगस्ट्रम। बात करते हैं आगे, सर्वाधिक प्रत्यास्थ पदार्थ कौन सा है? देखिए प्रत्यास्थ का मतलब होता है इलास्टिसिटी किसमें सबसे ज़्यादा होती है, वो होता है स्टील में। सबसे ज़्यादा इलास्टिसिटी स्टील में, रबर से भी ज़्यादा इलास्टिसिटी होती है स्टील में, इसको याद रखिए। कई बार इसको फंसाता है कि रबर या स्टील ऑप्शन में देता है, तो स्टील मारिएगा। सबसे कठोर धातु कौन सा है? प्लेटिनम। प्लेटिनम धातु सबसे कठोर धातु है। और अधातु जब जैसे जब बोले कि सबसे कठोर इसमें से कौन सा है, उसमें यदि हीरा रहे तो उसको आप लगा सकते हैं। शुष्क बर्फ कहलाता है कौन सा? ठोस कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है, सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड, उसको हम लोग कहते हैं शुष्क बर्फ। परमाणु के नाभिक में क्या क्या रहता है? तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो होते हैं ये परमाणु के नाभिक में होते हैं। इन दोनों के संयोग को कहते हैं हम लोग क्या? परमाणु द्रव्यमान। और जो बाहरी कक्षा होती है उसमें इलेक्ट्रॉन घूम रहे होते हैं। इलेक्ट्रॉन जो होते हैं उसमें माइनस चार्ज होता है, प्रोटॉन पे प्लस चार्ज होता है, न्यूट्रॉन जो होते हैं वो न्यूट्रल होते हैं, उनमें कोई चार्ज नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा कि कलई के लिए उपयोग किया जाता है किसका? अमोनियम क्लोराइड का। अमोनियम क्लोराइड का उपयोग किया जाता है कलई करने के लिए, मतलब पीछे से कलर करने के लिए। पटाखों में हरा रंग किसके कारण होता है? ये कई बार पूछा जाता है। पटाखों में हरा रंग किसके कारण होता है? तो बेरियम के कारण। कई पटाखे जो आप लोग उड़ाते हैं दीपावली में, आने वाली है दीपावली, तो पटाखों में जो हरा रंग आपको निकलते हुए दिखता है किसके कारण? बेरियम के कारण होता है। अच्छा, लाल रंग किसके कारण होता है? आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएंगे गूगल से सर्च करके, अन्यथा मैं अगले वीडियो में उसको बता दूंगा। नॉन स्टिक बर्तन में परत किसके होते हैं? टेफ्लॉन के। बहुत सारे घर में आप लोग बर्तन देखते होंगे जिसमें अक्सर छाछ वगैरह ये सब बना दिया जाता है, तो वो सब बर्तन किसके होते हैं? टेफ्लॉन के।
मतलब नीचे में जो परत लगा होता है टेफ्लॉन का लगा होता है, होते तो हैं मतलब जस्ता या फिर जो किसी का भी हो, लेकिन नीचे टेफ्लॉन लगा दिया जाता है। वायुमंडल में नहीं पाया जाने वाला अक्रिय गैस कौन सा है? रेडॉन। रेडॉन जो गैस है ये वायुमंडल में नहीं पाया जाता है। अच्छा, अक्रिय गैस है कौन कौन से? तो जिसके लास्ट में ऑक्टेट पूरा हो जाए, मतलब इलेक्ट्रॉन का जो ऑक्टेट है वो पूरा हो जाए, उसको अक्रिय गैस कह देते हैं। तो आप लोग यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं हीलियम, फिर उसके बाद आ जाएगा आपका <clears throat> जो आर्गन, क्रिप्टॉन, जेनन, ये सब क्या है? अक्रिय गैस है आपका। गुब्बारों में उपयोग होता है कौन सी गैस? हीलियम गैस का उपयोग करते हैं गुब्बारों में, इस कारण गुब्बारे हवा में उड़ते हैं। फोटोग्राफी में उपयोग होता है किसका? सिल्वर ब्रोमाइड का। फोटोग्राफी का जो फिल्म बनता था वो किसका होता था? सिल्वर ब्रोमाइड का, उस पर एक परत होती थी। जल की अस्थायी कठोरता के कारण, देखिए अस्थायी कठोरता भी होती है और अस्थायी कठोरता भी होती है, दोनों के बारे में बताऊंगा। यदि अस्थायी कठोरता है इसका मतलब है कि उसमें कैल्शियम और मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट घुले हुए हैं। किसके किसके? कैल्शियम और मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट घुले हुए हैं, इस कारण उसमें अस्थायी कठोरता है। और जब अस्थायी यानी कि परमानेंट कठोरता की बात करी जाएगी तो मतलब होती परमानेंट कठोरता जो होती है उसको दूर कैसे किया जाता है? तो पोटेशियम क्लोराइड के द्वारा उसके परमानेंट कठोरता को दूर किया जाता है। लोहे को जंग से बचाने के लिए चढ़ाई जाती है किसकी परत? जिंक की परत चढ़ाई जाती है लोहे के परत को जंग से बचाने के लिए। अच्छा, जंग लगने से लोहा जो होता है वो भारी हो जाता है। कई बार बच्चे इसमें फंस जाते हैं कि उसमें जंग लगेगा तो हल्का हो जाएगा, चूंकि जंग लगने से तो खराब होगा नहीं। जंग जब लोहा पर लगेगा तो उसका वजन जो होगा वो बढ़ जाएगा, खराब हो जाएगा वो अलग का मामला है, लेकिन जंग लगने से उस पर वजन बढ़ जाता है। विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक कौन सा है? तो चांदी जो है विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक है, लेकिन इसको चांदी का तार एक्चुअली नहीं बनाया जाता है। क्यों नहीं बनाया जाता है? क्योंकि ये महंगा हो जाएगा, तो थोड़ा सा सस्ता करने के लिए कॉपर का वायर बहुत जगह पे यूज किया जाता है, चांदी का नहीं यूज किया जाता है। कृत्रिम वर्षा के लिए उपयोग में लाया जाता है सिल्वर आयोडाइड को। कृत्रिम वर्षा के लिए फिल्मों में अक्सर आप लोग देखते होंगे वो सब क्या होता है, सिल्वर आयोडाइड के यूज करके बनाया जाता है। लोहा, निकल और क्रोमियम के मिश्र धातु कौन से हैं? तो स्टेनलेस स्टील जो है ये किसका मिश्र धातु है? तो लोहा, निकल और क्रोमियम का मिश्र धातु होता है। इसमें आयरन, लोहा, निकल और क्रोमियम मिला होता है, वो होता है स्टेनलेस स्टील, जिसमें जिसका आप लोग बर्तन यूज करते हैं जिसमें जंग नहीं लगता है, वो स्टेनलेस स्टील का होता है। हड्डी और दांतों में क्या उपस्थित होता है? Calcium phosphate. हड्डी और दांत में कैल्शियम फॉस्फेट उपस्थित होता है। सोल्डर जिसको टांका आप लोग कहते हैं वो किसका बना होता है? तो सीसा और टीन का। सोल्डर किसका बना होता है? सीसा और टीन का। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, इसको याद रखिए। आते हैं हम लोग मॉडल सेट एट स्टार्ट करते हैं। इसमें पूछ रहा है शुद्धतम सोना की शुद्धता होती है कितनी? तो 24 कैरेट सोना की शुद्धता होती है, एकदम जो शुद्ध सोना होता है। लेकिन इसका उपयोग करके आप लोग कोई भी ऑर्नामेंट्स यानी गहना नहीं बनवा सकते हैं। तो फिर आप लोग पूछे ऐसे गहना बनाने के लिए क्या करेंगे? तो गहना बनवाने के लिए फिर आपको लौट के आना पड़ेगा और जो 75% सोना हो गया, मतलब 18 कैरेट या 20 कैरेट का उपयोग करके आप गहना बनवा सकते हैं। तो कई बार ये भी पूछता है कि 18 कैरेट जो सोना होता है उसमें कितना सोना होता है, तो आप 75% टेक करेंगे।
क्वार्ट्ज में क्या होता है? सिलिकॉन और ऑक्सीजन होता है। क्वार्ट्ज में क्या मिलता है? सिलिकॉन और ऑक्सीजन। लोहे का सबसे शुद्धतम रूप कौन है? तो पिटवा लोहा जो होता है वो लोहे का सबसे शुद्धतम रूप होता है। अच्छा, कच्चा लोहा किस फर्नेस में बनता है आप हमें कमेंट करके बताएंगे। सबसे कठोर पदार्थ है हीरा। हीरा क्या है? सबसे कठोर पदार्थ है। और सबसे कठोर वो धातु की बात करें तो प्लेटिनम हो जाएगा। प्राकृतिक रबर बहुलक होता है किसका? आइसोप्रीन का प्राकृतिक जो होता है रबर होता है बहुलक होता है। और इसका वल्कनाइजेशन कैसे किया जाता है, यानी कि हार्ड कैसे बनाया जाता है प्राकृतिक रबर को, तो उसमें सल्फर मिलाकर वल्कनाइज किया जाता है उसको। मानव द्वारा संश्लिष्ट रेशा कौन सा था? नायलॉन। नायलॉन जो है इसके एक्चुअली नाम के पीछे एक कहानी है कि इसमें न्यूयॉर्क और लंदन दोनों का नाम से कुछ लेटर लेकर के और नायलॉन बनाया गया है। यह मानव द्वारा सबसे पहला धागा बनाया गया था नायलॉन का, ठीक है। फिर आगे आते हैं, सबसे उत्तम कोयला कौन सा है? एंथ्रासाइट। क्योंकि कोयला के चार मतलब बेसिक टाइप्स हैं, वो आपका एंथ्रासाइट हो जाएगा, लिग्नाइट हो जाएगा, बिटुमिनस हो जाएगा और पीट कोयला हो जाएगा। ये बाटे किस आधार पर गए हैं? तो कार्बन परसेंटेज के आधार पर। सबसे बढ़िया जो होता है एंथ्रासाइट होता है और सबसे खराब जिसको माना जाता है वो पीट कोयला होता है। बढ़ते हैं आगे, सबसे हल्की धातु कौन सी है? लिथियम धातु सबसे हल्की धातु होती है। कांसा मिश्र धातु है किसका? तांबा और टीन का। कांसा किसका मिश्र धातु है? तांबा और टीन का, यानी कॉपर और टीन का होता है कांसा। बढ़ते हैं आगे, एक पीतल आपसे पूछता है तो पीतल का आप लोग बताएंगे हमें कि उसमें क्या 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 मिलके पीतल बनाया जाता है। एक पीको सेकंड किसके बराबर होता है? एक पीको सेकंड दस के पावर माइनस बारह सेकंड के बराबर होता है। फलों को पकाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, एसिटिलीन गैस का प्रयोग करते हैं फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए। लोहे को इस्पात में बदलने के लिए क्या मिला जाता है? तो निकेल धातु मिलाने से लोहा जो होता है वो इस्पात में बदलता है। विटामिन की खोज किसने की थी? फंक ने। 1911 ईस्वी की बात है जिसमें फंक ने विटामिन की खोज की थी। बच्चों का मानसिक एवं शारीरिक विकास अवरुद्ध हो जाता है किस कारण से? थायरॉक्सिन की कमी से। ये थायरॉक्सिन निकलता कहाँ से है? थायराइड ग्लैंड से। आपका जो एडम्स एप्पल है, यानी गले में जो बाहर निकलता है ना गला के पास, उसके ठीक पीछे में यदि आप माने तो वहाँ पे थायराइड ग्लैंड होता है जहाँ से थायरॉक्सिन निकलता है। ये थायरॉक्सिन कम निकले तो इससे बच्चों का मानसिक और शारीरिक विकास अवरुद्ध हो जाता है। और ये थायराइड ग्लैंड जो होता है वो बढ़ जाता है कभी कभी, जिसको घेघा या गलगंड बीमारी कहते हैं, वह आयोडीन की कमी के कारण होता है। इस कारण सबको अपने भोजन में आयोडीन जरूर रखना चाहिए। रक्तचाप मापने वाला यंत्र कौन सा है? एस्फिगोमैनोमीटर। इससे हम लोग रक्तचाप को मापते हैं। डॉक्टर्स अक्सर लेके आते हैं ब्लड प्रेशर नापने के लिए, वो जो ऐसे बांध देते हैं और उससे ब्लड मापते हैं, मतलब प्रेशर मापते हैं, उसको बोलते हैं एस्फिगोमैनोमीटर। मनुष्य नहीं सुन सकता है कौन सी तरंग? पराश्रव्य तरंग। क्योंकि मनुष्य जो है वो 20 हर्ट्ज से लेके 20,000 हर्ट्ज तक के बीच की ध्वनि को सुन सकता है, इससे कम और इससे ज़्यादा की ध्वनि को नहीं सुन सकता। कई बार पूछा जाता है कि मनुष्य का जो श्रवण शक्ति होता है किसके किसके बीच होता है, 20 से लेके 20,000 हर्ट्ज के बीच।
श्वेत रक्त का औसत जीवन काल कितना होता है? श्वेत रक्त कण जो होते हैं इनका औसत जीवन काल दो से चार दिन होता है। यकीन मानिए यदि आप लोग गूगल करेंगे कि व्हाइट ब्लड सेल्स का औसत जीवन काल कितना होता है तो गूगल पे आपको मतलब चार साइट पे चार तरह की जानकारियां मिलेगी। कहीं पे चार से आठ दिन लिखा रहेगा, कहीं पे बारह से पंद्रह दिन भी मैंने देखा है, कहीं पे एक से दो दिन देखा है, लेकिन ये दो से चार दिन जो है ये जेन्युइन आंसर इसका होने वाला है श्वेत रक्त कण का। ठीक है, दो से चार दिन इसका जीवन काल होता है। गूगल में भी सर्च किया तो आपको गलत मिल जाएगा इसका आंसर, मैं यकीन आपको दिला दूं। वायुमंडल में नाइट्रोजन कितना परसेंट है? तो 78% आपके वायुमंडल में नाइट्रोजन है, 21% आपका क्या है, ऑक्सीजन है। अच्छा, कार्बन कितना है कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं, सबको पता होगी ये बात। अस्थायी तथा अस्थायी कठोरता दूर होती है किससे? तो सोडियम कार्बोनेट से। ये वाटर के अंदर बात की जा रही है, वाटर के अंदर अस्थायी तथा अस्थायी कठोरता जो होती है उसको दूर कैसे किया जाता है? सोडियम कार्बोनेट से। ये क्वेश्चन पहले भी आया था। जल में अस्थायी कठोरता का कारण क्या है? कैल्शियम और मैग्नीशियम के सल्फेट का घुलना। यदि कार्बोनेट घुला है तो अस्थायी कठोरता और सल्फेट घुल गया तो अस्थायी कठोरता। ये मैंने वहां पे छोड़ दिया था क्योंकि मैं जानता था कि आगे ये क्वेश्चन आ रहा है। कैमरा, दूरबीन के लेंस, विद्युत बल्ब तथा धूप चश्मा में किसका प्रयोग करते हैं? तो फ्लिंट कांच का उपयोग करते हैं। किसके लिए? तो कैमरा, दूरबीन के लेंस या विद्युत बल्ब या धूप का चश्मा जो बनाया जाता है सब में किसका उपयोग किया जाता है? फ्लिंट कांच का। कांच के भी कई प्रकार होते हैं, अलग अलग जगह पर अलग अलग तरह का कांच यूज किया जाता है। पारा, तांबा तथा एल्यूमिनियम के प्रमुख अयस्क कौन से हैं? तो देखिए पारा जो होता है इसका प्रमुख अयस्क होता है आपका सिनेबार। तांबा की जब बात करेंगे तो इसका प्रमुख अयस्क होता है क्यूप्राइट, और एल्यूमिनियम की जब बात करेंगे हम लोग तो इसका प्रमुख अयस्क होता है बॉक्साइट। बढ़ते हैं अगले मॉडल सेट की ओर। तब तक आप लोग चल के चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए आप यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो, और वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों तक शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी इसका पूरा पूरा फायदा मिल सके। बढ़ते हैं आगे। कैल्शियम, पोटेशियम तथा कैडमियम का प्रमुख अयस्क कौन सा है? तो देखिए एक एक करके मैं बता दूं। कैल्शियम का प्रमुख अयस्क यदि आप देखें तो डोलोमाइट होता है। यदि पोटेशियम की बात करें तो पोटेशियम का प्रमुख अयस्क नाइटर होता है तथा कैडमियम की जब बात करेंगे तो इसका प्रमुख अयस्क ग्रीनोकाइट होता है। ये पूरा अयस्क आपको याद कर लेना होगा क्योंकि इससे ग्रुप डी हर एक शिफ्ट में क्वेश्चन पूछते आया है और इस बार भी पूरा पूरा पूछने का चांसेस बनता है, तो इससे आप लोग चूके मत, इसलिए इसको याद जरूर कर लीजिए अलग से सेक्शन लेके जिसमें केवल और केवल अयस्क का नाम दिया गया हो। प्राकृतिक गैस किसका मिश्रण, किसका मिश्रण होता है? तो ये ब्यूटेन और प्रोपेन का होता है। जो एलपीजी सिलेंडर होता है उसमें क्या क्या होता है? ब्यूटेन और प्रोपेन होता है। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे, कल मैंने बताया था कि जो लाइटर होता है सिगरेट जलाने वाला उसमें कौन सी गैस होती है या फिर क्या होता है उसमें डाला हुआ। एलपीजी में गंध के लिए क्या मिलाया जाता है? तो सल्फर के यौगिक मिथाइल मरकेप्टन को मिलाया जाता है किसमें? एलपीजी में गंध के लिए। तो कई बार मैंने बीपीएससी में क्वेश्चन को नोटिस किया था जिसमें बोला था कि एलपीजी में गंध के लिए क्या मिलाया जाता है, उसमें मिथाइल मरकेप्टन नहीं दिया था, उसमें आ, मतलब जो तत्व हैं उनके सिंबल्स दिए हुए थे, उसमें एक एस भी दिया था, सल्फर के लिए एस दिया हुआ था। तो सल्फर का यौगिक है मिथाइल मरकेप्टम, इसी को मिलाया जाता है एलपीजी के अंदर। तो याद रखिएगा कि सल्फर का यौगिक है मिथाइल मरकेप्टम, इसी कारण से गैस जो होता है लीक करने पर घर का गंध देता है। यदि मिथाइल मरकेप्टम ना मिलाया जाए तो वो गंध नहीं देगा। बढ़ते हैं आगे, सेल्यूलोज से बना हुआ कृत्रिम रेशा क्या कहलाता है? उसको रेयॉन कहते हैं। जो सेलुलोज से मिला बना रहता है कृत्रिम रेशा उसको रेयॉन कहते हैं। और जो प्राकृतिक रेशा होता है वो तो रेशम मतलब रेशम है, लेकिन कृत्रिम यदि बनाए तो उसको रेयॉन कहते हैं। हीरा का आपेक्षिक घनत्व तथा अपवर्तनांक कितना होता है? ध्यान दीजिएगा, हीरा जो होता है उसका आपेक्षिक घनत्व होता है 2.2, कितना होता है? 2.2, और उसका अपवर्तनांक कितना होता है? 2.42। कई बार लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। तो देखिए आपेक्षिक घनत्व की जब बात करेंगे, घनत्व थोड़ा सा छोटा वर्ड है इसमें 2.2, अपवर्तनांक थोड़ा सा बड़ा वर्ड है तो इसमें थोड़ा सा बड़ा, यानी 2.42, ऐसे करके याद रखिएगा। सामान्य ताप एवं सामान्य दाब पर विभिन्न गैसों के एक ग्राम अणु का आयतन कितना होता है? ये मुझे कंफ्यूज कर दिया है 22.4 लीटर लिख के, ऐसा नहीं होता है, ठीक है, कहीं कहीं गलत भी होता है। एक मोल किसके बराबर होता है? देखिए एक मोल जो है six point zero two three into ten to the power twenty three, यानी छः पॉइंट जीरो दो तीन गुणा दस के पावर तेईस होता है, जिसको एवोगाड्रो संख्या भी कहते हैं। कई बार पूछा जाता है कि एवोगाड्रो संख्या का वैल्यू क्या होता है, तो six point zero two three into ten to the power twenty three, इसी को एक मोल भी कहा जाता है, ये आप लोग याद रखेंगे। बर्फ का द्रवणांक एवं हिमांक कितना होता है? तो देखिए बर्फ जो है वो जीरो डिग्री पे जम भी जाता है और जीरो डिग्री पे पिघल भी जाता है। रिएक्टर में नियंत्रक क्षण के रूप में किसका उपयोग करते हैं? जो परमाणु रिएक्टर होते हैं उसके अंदर नियंत्रक क्षण के रूप में कैडमियम या बोरॉन के जो रड होते हैं उनका उपयोग किया जाता है। अर्धचालक का उदाहरण क्या है? देखिए अर्धचालक जो होते हैं वो ना ही पूरी तरह से करंट को फ्लो कराएंगे ना ही रोकेंगे, तो उसको अर्धचालक कहेंगे। तो ये कार्बन, सिलिकॉन तथा जर्मेनियम जो होते हैं इनको अर्धचालकों की श्रेणी में रखा गया है। कांच में किस रंग का वेग सबसे अधिक तथा सबसे कम होता है? तो ये कांच के अंदर लाल रंग में सबसे अधिक वेग होगा और बैंगनी रंग में सबसे कम वेग होता है। पानी में डूबा हुआ हवा का बुलबुला अवतल लेंस की भांति कार्य करता है। दिखेगा आपको उत्तल लेंस की तरह, लेकिन कार्य किस तरह का करेगा? अवतल लेंस की तरह। इससे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि दिखता है आपको उत्तल की तरह तो उत्तल की तरह व्यवहार करेगा, नहीं, दिखेगा उठा हुआ उत्तल की तरह, लेकिन कार्य कैसा करेगा? अवतल लेंस की तरह। समतल दर्पण में बना प्रतिबिंब कैसा होता है? तो काल्पनिक होता है, वस्तु के बराबर होता है तथा उल्टा होता है। समतल दर्पण की बात की जाए तो काल्पनिक, वस्तु के बराबर तथा उल्टा। एक गुण और समझ लीजिए, इसमें लेटरल इन्वर्सन होता है। समतल दर्पण में जो फिगर्स बनते हैं उसमें लेटरल इन्वर्सन होता है। अब लेटरल इन्वर्सन में क्या मतलब होता है? तो उसमें आपका बायां चीज जो होगा वो दाहिना दिखेगा और दाहिना वाला बायां दिखेगा। कई बार आप लोग उसमें ये हेयर स्टाइलिंग करते वक्त कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या दिखा रहा है, इधर वाला इधर दिखा रहा है, उसी को कहते हैं क्या, लेटरल इन्वर्सन। प्रकाश का तरंग दैर्ध्य कितना होता है? उनचालीस सौ एंगस्ट्रम से लेकर अठहत्तर सौ एंगस्ट्रम के बीच में होता है प्रकाश का तरंग दैर्ध्य। वायु तथा निर्वात में प्रकाश की चाल अधिकतम होती है कितना? तीन गुणे दस के पावर आठ मीटर पर सेकंड होती है वायु या निर्वात में प्रकाश की चाल। सबसे अधिक प्रकाश की चाल जो होती है यही होती है वायु या निर्वात में। ठोसों में ऊष्मा का संचरण होता है चालन विधि के द्वारा। ठोस में किस वजह से? चालन विधि से। द्रव में संवहन विधि से, और निर्वात या गैस में कहें तो वो होता है आपका रेडिएशन के माध्यम से, ठीक है, विकिरण के माध्यम से। ये तीनों याद रखिएगा। कान पर ध्वनि का प्रभाव कितना देर रहता है? सेकंड के दसवें भाग तक, यानी कि एक बाई दस सेकंड तक कान पे एक ध्वनि का प्रभाव रहता है। प्रतिध्वनि सुनने के लिए श्रोता एवं परावर्तक सतह के बीच कितनी दूरी होनी चाहिए? तो सत्रह मीटर यदि दूरी होगा, ये कोई बड़ा सा हॉल भी ले लीजिए इसकी दूरी सत्रह मीटर हो, उसमें आप बोलेंगे तो आपको इको सुनाई देगा, उसी को प्रतिध्वनि कहते हैं। बढ़ते हैं आगे, अनुदैर्घ्य तथा अनुप्रस्थ तरंग का उदाहरण क्या है? तो अनुदैर्घ्य तरंग जो होता है उसका उदाहरण आपका ध्वनि हो जाएगा, और अनुप्रस्थ, देखिए इसको याद करने का एक सिंपल सा ट्रिक मैं बता दूं, अनुप्रस्थ, इसमें प्र शब्द आ रहा है, इसको टिक कीजिएगा प्र, तो प्र से प्रकाश भी होता है, अनुप्रस्थ में प्र आ रहा है, इस कारण प्रकाश जो होगा वो आपका अनुप्रस्थ तरंग में आ जाएगा, अनुदैर्घ्य तरंग में आप ध्वनि को टिक करेंगे। और ये कई बार क्वेश्चन फंसाता है, इसको आप लोग क्लियर कर लेंगे। सेकेंडरी लोलक का आवर्तकाल कितना होता है? देखिए जो लोलक लगा होता है घड़ियों में, जो सेकंड भर में आता जाता है, तो इसमें दो सेकंड का आवर्तकाल होता है। कितना होता है? दो सेकंड में लोलक एक बार, जैसे ये मान लीजिए लोलक है ऐसा, तो ये यहाँ से यहाँ तक इसको जाना है, यहाँ से यहाँ तक जाना है, तो ये जाने यहाँ गया फिर वापस इस जगह पे आया, इतना देर में इसको दो सेकंड का टाइम लगता है, इसको सेकेंडरी लोलक कहते हैं। लोलक का आवर्तकाल निर्भर नहीं करता है कि उस पर द्रव्यमान पर, द्रव्यमान चाहे उसका जितना भी हो, उसका लोलक का आवर्तकाल किस पर निर्भर करेगा? उसका आवर्त समय, मतलब ये पथ पे कितना दूर इसको चलाया जा रहा है, इस पे डिपेंड करेगा उसका आवर्तकाल बढ़ेगा कि घटेगा, ठीक है, उसकी लंबाई पर निर्भर करेगा। बढ़ते हैं अगले मॉडल सेट की ओर। यदि अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लो यार, सब्सक्राइब करने में जाता क्या है, और वीडियो को लाइक कर दो ताकि आगे आने वाले जो भी वीडियोस हों वो आपको सबसे पहले मिल सकें। आप लोग प्रीमियर देखा करो, इससे फ़ायदा क्या होगा, आपको कोई एड्स नहीं मिलेंगे बीच में, ठीक है। इसलिए आप लोग हर दिन बारह बजे का इंतजार कीजिए, बारह बजे मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा पक्का। आप लोग प्रीमियर देखा कीजिए बारह बजे से साढ़े बारह तक, आधा घंटा का लगभग वीडियो होगा, तो आपको काफ़ी फ़ायदे मिलेंगे इसमें। चलिए हम लोग शुरू करते हैं मॉडल सेट टेन को। मॉडल सेट टेन क्या कह रहा है, एक बार इसको हम लोग देखेंगे ध्यान से। वायुमंडलीय दाब का मापक यंत्र क्या है और इसका मात्रक क्या है? तो वायुमंडलीय दाब को हम लोग मापते हैं बैरोमीटर से और इसका <clears throat> मात्रक है बार।
अगला क्वेश्चन है हमारा, मानव नेत्र के स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी, तो न्यूनतम दूरी होती है इसकी 25 सेंटीमीटर और अधिकतम दूरी जो होती है वो अनंत तक होती है। ये दोनों पूछता है, इसको समंजन क्षमता भी कहते हैं। कैप्सूल का आवरण किसका बनाता है? स्टार्च का। जो आप लोग दवाई खाते हैं कैप्सूल लंबा लंबा सा, उसका जो बाहरी परत होता है किसका बनाता है? स्टार्च का। अंडे का आवरण किसका बनाता है? कैल्शियम कार्बोनेट का, जो ऊपर वाला उजला कलर का दिखाई देता है। मानव मस्तिष्क तथा सिर के अध्ययन से संबंधित शाखा कौन सी है? फ्रेनोलॉजी। मानव मस्तिष्क तथा सिर से संबंधित अध्ययन क्या कहलाता है? फ्रेनोलॉजी कहलाता है। डिहाइड्रेशन से प्राय कमी किसकी हो जाती है? सोडियम क्लोराइड की। यदि आपके बॉडी से बहुत ज़्यादा पानी निकलने लगे लूज मोशन या फिर उल्टी के माध्यम से, तो क्या हो जाता है? शरीर के अंदर सोडियम क्लोराइड की कमी हो जाती है। इस कारण हमको ओ आर एस का घोल पीना चाहिए ताकि वो बॉडी को मेंटेन कर सके, या फिर डॉक्टर आके आपको पानी तो चढ़ाएगा ही। किसी वस्तु का भार अधिकतम होता है किसमें? निर्वात में किसी वस्तु का भार अधिकतम होता है। कृत्रिम सिल्क कहलाता है रेयॉन, ये मैंने पिछले सेट में भी बताया था। फलों में जैव पदार्थों का वहन होता है किसके द्वारा? फ्लोएम के द्वारा। जो फूड होता है वो फ्लोएम के द्वारा परिवहन किया जाता है, और जो जल होता है वो जाइलम के द्वारा। फ से फूड और फ से फ्लोएम, ज से जल, ज से जाइलम, ऐसे याद रखिएगा। जल होगा जाइलम के द्वारा और फूड होगा फ्लोएम के द्वारा। अश्रु गैस है जिसको आंसू गैस आप लोग जनरली कहते हैं, क्लोरोएसिटोफिनोन। अश्रु गैस कौन सी है? क्लोरोएसिटोफिनोन को कहते हैं अश्रु गैस। अतिचालक की प्रतिरोधकता कितनी होती है? देखिए प्रतिरोधकता का मतलब होता है किसी चीज को रोकना, ठीक है, बैरियर लगाना। तो जो अतिचालक होगा यानी सुपर कंडक्टर जो होगा उसमें प्रतिरोधकता की कोई जरूरत नहीं है, मतलब शून्य उसमें प्रतिरोधकता रहेगी, करंट एकदम धड़ाधड़ आएगा, धड़ाधड़ पास होगा। डीएनए की खोज किसने की थी? वाटसन एम क्रिक ने। डबल हेलिक्स मॉडल किसने दिया था? वाटसन एम क्रिक ने। आम का वैज्ञानिक नाम क्या है? मैंगीफेरा इंडिका। तंबाकू में विषैला पदार्थ क्या होता है? निकोटीन। रेफ्रिजरेटर में जल को ठंडा करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो अमोनिया गैस की वजह से रेफ्रिजरेटर के अंदर जल ठंडा रहता है। रेफ्रिजरेटर के अंदर जनरली चार डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बना हुआ रहता है। वायुमंडलीय दाब किसके बराबर होता है? दस के पावर पांच न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, इसको कहते हैं एक वायुमंडलीय दाब। दो समांतर दर्पण के बीच रखी वस्तु का प्रतिबिंब कितना बनेगा? यदि समांतर दर्पण है तो इसके बीच रखी वस्तु का अनंत प्रतिबिंब बनेगा, यानी बहुत सारा प्रतिबिंब बन जाएगा। पेप्सिन प्रोटीन को किसमें बदल देता है? तो पेप्सिन जो होता है वो प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड्स में बदल देता है। क्वाशियोरकर तथा मरास्मस बीमारी होती है किसके वजह से? तो प्रोटीन की जब कमी हो जाएगी आपके शरीर में तो आपको क्या हो जाएगा? क्वाशियोरकर या फिर मरास्मस बीमारी हो जाएगी। किसकी कमी से? प्रोटीन की कमी से। डीएनए की इकाई किसको कहते हैं? न्यूक्लियोटाइड्स को डीएनए की इकाई कहते हैं। यह क्वेश्चन कल भी आया था।
किस तापमान पर सेल्सियस और फ़ारेनहाइट का पाठ्यांक समान होता है? तो माइनस चालीस डिग्री टेम्परेचर जब होगा तो उस पर सेल्सियस पैमाना भी लगाइए या फिर फ़ारेनहाइट पैमाना लगाइए, दोनों में जो रीडिंग आएगा वो सेम आएगा। कितने टेम्परेचर पे? माइनस चालीस डिग्री पे। ट्यूबलाइट में कौन सी गैस भरी जाती है? तो मर्क्यूरिक एसिड जो है, सॉरी मर्क्यूरिक ऑक्साइड गैस, वो आर्गन गैस, इसको भरा जाता है ट्यूबलाइट में। जो उजला वाला आप लोग लाइट जलाते हैं ट्यूब वाला, उसमें मर्क्यूरिक और ये आर्गन भरी जाती है। बढ़ते हैं हम लोग मॉडल सेट इलेवन की तरफ। इसमें है सबसे हल्की धातु कौन है? तो लिथियम जो धातु होती है ये सबसे हल्की धातु मानी जाती है। अच्छा, लिथियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है आप लोग कमेंट कर सकते हैं। चावल को पॉलिश करने से कौन विटामिन नष्ट हो जाता है? देखिए चावल को यदि पॉलिश किया जाए तो विटामिन बी जो है, इसको थायमीन कहते हैं, वो नष्ट हो जाता है। अच्छा, विटामिन बी और सी किसमें घुलनशील है, जल में या वसा में? आप लोग कमेंट करके भी बताइए प्रीमियर के दौरान। प्याज तथा लहसुन में गंध किस तत्व के कारण होता है? तो पोटेशियम के कारण प्याज तथा लहसुन में गंध आपको मिल जाएगा। किस पदार्थ को लगाने से रक्त का बहना रुक जाता है? फेरिक क्लोराइड यदि आप यूज करते हैं, जहां पे कहीं कट गया है आपके शरीर में और रक्त निकल रहा है, वहां पे फेरिक क्लोराइड का यूज करेंगे तो रक्त बहना रुक जाए। इस कारण यदि आप लोग दाढ़ी वगैरह बनवाने जाते हैं सैलून में, तो नाई जो होता है फिटकरी लगा देता है, फिटकरी। क्यों? उसमें फेरिक क्लोराइड है, जिसकी वजह से आपका जो रक्त कहीं बह रहा होगा, कट गया होगा, वो रुक जाएगा। सबसे भारी धातु कौन सी है? ओस्मियम। ओस्मियम जो है सबसे भारी धातु है। सबसे हल्की लिथियम। डी टू ओ का सामान्य नाम क्या है? इसको भारी जल कहते हैं। इसका अणुभार ट्वेंटी होता है। इसको ड्यूटेरियम कहते हैं। ये हाइड्रोजन का समस्थानिक है, ठीक है। पृथ्वी की भूपर्पटी पर सर्वाधिक तत्व मिलता है कौन सा? तो भूपर्पटी पर सर्वाधिक मिलने वाला तत्व ऑक्सीजन है। कौन सा तत्व है? ऑक्सीजन। प्राकृतिक वरण के सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया? चार्ल्स डार्विन ने प्राकृतिक वरण के सिद्धांत को प्रतिपादित किया था। इसको नेचुरल सिलेक्शन कहते हैं। फोटोक्रोमिक कांच में क्या व्यवहृत होता है? जो फोटोक्रोमिक कांच होता है उसमें सिल्वर आयोडाइड लगा होता है। क्या लगा होता है? Silver iodide. नींबू में कौन सा अम्ल पाया जाता है? Citric acid. सेब में मैलिक एसिड। कौन विटामिन गर्म करने पर नष्ट हो जाता है? विटामिन सी जो है ये गर्म करने पर नष्ट हो जाता है। अच्छा, इसके कारण कौन सी बीमारी होती है? ये कल का पहला क्वेश्चन था, आप लोग इसको कमेंट बॉक्स में बताएंगे। स्याही के धब्बे को मिटाने के लिए किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? ऑक्जेलिक एसिड का यूज करते हैं हम लोग स्याही के धब्बे को मिटाने के लिए। कई बार पेन जो है उसमें से लीक करता है स्याही आपके पैकेट पे, तो उसमें आप कौन सा एसिड लगाएंगे तो ठीक हो जाएगा, मतलब साफ हो जाएगा। ऑक्जेलिक एसिड यदि आप लगाते हैं तो साफ हो जाएगा। कीटों में होते हैं छह पाद एवं चार पंख, यानी कि छह उसके पांव रहेंगे और चार पंख रहेंगे। किसमें? कीट में। कीट के अध्ययन को एंटोमोलॉजी कहते हैं। खाना को ज़्यादा पकाने पर कौन सा अम्ल नष्ट हो जाता है? तो फॉलिक एसिड जो होता है वो खाना को ज़्यादा पकाने से नष्ट हो जाता है। दूध में कौन सा अम्ल पाया जाता है? दूध के अंदर लैक्टिक एसिड पाया जाता है।
आगे बढ़ते हैं। ग्वाइटर रोग क्या क्या कारण है? तो आयोडीन की कमी के कारण आपके शरीर में ग्वाइटर या घेघा या गलगंड नामक रोग हो जाता है। एपीकल्चर का संबंध किस क्षेत्र से? मधुमक्खी पालन को एपीकल्चर कहते हैं। सेरीकल्चर रेशम उत्पादन। प्रोटीन का पाचन किस अंग में होता है? तो प्रोटीन का पाचन आपका छोटी आंत में होता है। किसमें होता है? छोटी आंत में। छोटी आंत को आमाशय नहीं कहते हैं, ये आप गलतफहमी में मत रहिएगा। छोटी आंत अलग चीज़ है, इसको स्मॉल इंटेस्टाइन कहते हैं। प्रोटीन का पाचन इसमें अंदर जाके हो जाता है। हीमोफीलिया किस प्रकार का रोग है? हीमोफीलिया जो है ये अनुवांशिक रोग है। हीमोफीलिया मतलब यदि आपका कहीं कट गया है, वहां से ब्लड नहीं रुक रहा है, रक्त का थका नहीं जम रहा है, इसी को हीमोफीलिया कहते हैं। वर्णांधता और हीमोफीलिया ये दोनों क्या है? अनुवांशिक रोग हैं। दूध का फटना, दूध से दही बनना या किस प्रकार की क्रिया है? ये किण्वन की प्रक्रिया है। किण्वन मतलब जनरली सड़ना, कोई चीज जो होता है ना, कोई चीज सड़ जाता है, दारू बनाता है किस विधि से? किण्वन की विधि से। कोई चीज सड़ता है तो किण्वन के कारण होता है। दूध का फटना, दूध से दही बनना या किण्वन होता है, ठीक है। इसमें बैक्टीरियाज पार्ट कर लेते हैं, इसके वजह से हो पाता है। मॉडल सेट ट्वेल्व की तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं। आज का यह अंतिम मॉडल सेट है, ट्वेल्व यानी सात से हम लोग बारह तक पहुंचने वाले हैं। इंसुलिन की खोज किसने की थी? बेंटिंग एवं बेस्ट ने। इन दोनों ने इंसुलिन की खोज की थी। इंसुलिन की कमी की वजह से हमने क्या हो जाता है? डायबिटीज हो जाता है। पारसेक किस भौतिक राशि का मात्रक है? तो खगोलीय दूरी को मापने के लिए हम उसका उपयोग करते हैं, पारसेक का यूज करते हैं। गाय के दूध का पीला रंग कैरोटीन के कारण। मलेरिया का परजीवी होता है प्लाज्मोडियम। मलेरिया का परजीवी कौन सा होता है? प्लाज्मोडियम। ये किसके कारण फैलता है? तो मादा एनोफिलीज मच्छर के कारण, नर से नहीं, मादा से, याद रखिएगा। ये सब लड़की लोगों का काम होता है रोग दुख को फैलाना। विकास के उत्परिवर्तन के सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया? ह्यूगो डी ब्रिज ने। देखिए लड़कियों को मैंने टारगेट नहीं किया, एक्चुअली मैंने ये बोला कि मतलब मादा जो होती है, मतलब फीमेल, वो फैलाती है, ठीक है, दिल पे न लीजिएगा आप लोग। धातुओं के वेल्डिंग के लिए किसका उपयोग होता है? तो एसिटिलीन गैस का उपयोग करते हैं धातुओं की वेल्डिंग करने के लिए। जब वेल्डिंग किया जाता है तो उसमें दो सिलेंडर होते हैं, एक तो होता है आपका एसिटिलीन का और दूसरा होता है ऑक्सीजन का। क्योंकि आप लोग भी जानते हैं कि कोई भी चीज़ तभी जलेगा जब वहाँ पे ऑक्सीजन उपस्थित होगा, तो ऑक्सीजन और एसिटिलीन दोनों को एक साथ मिला देते हैं और तब जाके वेल्डिंग करते हैं। बढ़ते हैं आगे। पॉलीथीन किसका बहुलक है? पॉलीथीन जो होता है वो इथिलीन गैस का, सॉरी इथिलीन का बहुलक होता है पॉलीथीन। लोहा को जंग से बचाने के लिए क्या करते हैं? जस्तीकरण कर देते हैं, मतलब उस पर एक जस्ता का परत चढ़ा देते हैं ताकि उस पर जंग न लगे। हेलोजनों में सर्वाधिक क्रियाशील होता है कौन सा? फ्लोरीन। पूरे हेलोजन ग्रुप में सबसे अधिक कोई क्रियाशील होता है होता है फ्लोरीन। गैलेना किस धातु का अयस्क है? सीसा का अयस्क होता है गैलेना। सीसा का जो सिंबल होता है वो पीबी होता है। आंसू में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? आंसू के अंदर लाइसोजाइम पाया जाता है। आंसू के अंदर क्या पाया जाता है? लाइसोजाइम। आयोडीन की कमी से होने वाला घेंघा रोग से किस ग्रंथि की वृद्धि होती है? थायराइड ग्लैंड जो है वो बढ़ जाता है। पीएच का निर्धारण किसने किया था? सोरेनसन ने। इसी ने खोज की थी पीएच स्केल की। मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी मांसपेशी कौन सी होती है? ग्लूटियस मैक्सिमस। ग्लूटियस मैक्सिमस जो मांसपेशी है ये शरीर की सबसे बड़ी मांसपेशी है। शरीर में छह सौ उनचालीस मांसपेशियां होती हैं। शरीर का घाव किस विटामिन से जल्दी भर जाता है? तो विटामिन सी से आपका शरीर का घाव जो होगा वो जल्दी भर जाएगा। विटामिन सी की कमी रहेगी तो घाव आपका जल्दी नहीं भरेगा। फोटोग्राफी प्लेट पर किसकी कोटिंग की जाती है? फोटोग्राफी प्लेट पर सिल्वर ब्रोमाइड की कोटिंग की जाती है। हैजा किस सूक्ष्म जीव द्वारा होता है? तो विब्रियो कोलेरी के द्वारा आपको हैजा हो सकता है। ये ऐसे सूक्ष्म जीव हैं जो हैजा को फैलाते हैं। मनुष्य के शरीर में सबसे बड़ी धमनी कौन सी है? महाधमनी। अच्छा, महाधमनी से रिलेटेड एक और फैक्ट समझ लीजिए। महाधमनी में अशुद्ध रक्त जाता है। अशुद्ध रक्त कहने का मतलब जो नॉन ऑक्सीजन मतलब कार्बन डाइऑक्साइड जिस ब्लड मिला होता है वो जाता है आपका महाधमनी से। और चूंकि आप लोग जानते हैं कि जो धमनी होती है उसके अंदर ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, लेकिन जब महाधमनी का है तो उसमें नॉन ऑक्सीजनेटेड ब्लड होगा। इसी तरह से एक महाशिरा होता है, तो चूंकि शिरा में अशुद्ध रक्त होता है लेकिन महाशिरा जो होता है उसमें शुद्ध रक्त बहता है। ये दोनों फैक्ट आप क्लियर रखिएगा, ये कई बार फंसाता है लोगों को। रक्त में गैसों का आदान प्रदान किस अंग में होता है? तो रक्त में गैसों का आदान प्रदान फेफड़ा के द्वारा होता है। आपसे कोई पूछे कि आप किस अंग से सांस लेते हैं, तो नाक से नहीं लेते हैं, आप फेफड़ा से लेते हैं। मछलियां गिल्स से लेती हैं। पृथ्वी के आयु का परिकलन किस विधि द्वारा किया जाता है? तो पृथ्वी के आयु का परिकलन रेडियो यूनिट सॉरी यूरेनियम डेटिंग विधि द्वारा किया जाता है। देखिए एक चीज यहाँ पे और बता दूं, जितनी भी जीवित वस्तुएं थी यानी लिविंग थिंग्स, जैसे पेड़ पौधे मनुष्य, इन सब का यदि एज निकालना हो कि ये कितना साल पुराना बॉडी है वगैरह वगैरह, ऐसा कुछ निकालना हो तो वो निकालते हैं हम लोग कार्बन डेटिंग विधि से। यदि किसी चट्टान पर्वत पहाड़ी सब का एज निकालना हो तो उसको यूरेनियम डेटिंग विधि से निकालते हैं। मतलब यूरेनियम डेटिंग विधि जो होता है इसको नॉन लिविंग थिंग्स के लिए उपयोग किया जाता है। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और यदि ये वीडियो पसंद आई होगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना, और मन होगा तो दोस्तों तक शेयर कर देना। और यदि और ज़्यादा मन खुश हो जाएगा तो आप लोग इसके पहले वाला सीरीज मतलब एक से लेकर छः तक का जो सेट मैंने दिया था इसको भी जाके देख लीजिएगा। इसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। और डेली आप लोग वेट करेंगे बारह बजे दिन का, बारह बजे दिन में मैं इसका रोज का रोज छः छः करके मॉडल सेट वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा। और टारगेट करता हूं कि इसको तीस चालीस दिनों के अंदर पूरा का पूरा सामान्य विज्ञान खत्म हो जाए, जिससे आप लोग group D, S S C G D, C B T two इत्यादि जितने भी एग्जाम आगे आने वाले हैं जिसमें विज्ञान से क्वेश्चन पूछा जाएगा वो सारा आपका कवर हो जाए। धन्यवाद।